चलिए आपको इसी बीच इस वक्त की बड़ी खबर अब हम बताने जारें शिमला से आपको तस्वीरी भी दिखाएंगे और इस वक्त की बड़ी खबर बताएंगे उस क्लब में बिजली कारेले में आग लगी है आग की चपेट में कई भवन आ गए आग बुजाने का प्रियाज सबी भी जारी है एक्स्क्लूसिव तस्वीरी हम आपको दिखाएंगे सूचना मिलने पर घटना स्कल फायर प्रिगेट की टीप पहुची आग पर काबू पार्णी की कोशिश फिलाल जारी है अग बुजाने की कोशिश यहां पर की जा रही है और ये बताया दा रहा है कि 11 बजे के आसपास इस बिल्डिंग में आग लगनी शुरू हुई थी और उसके बाद से अब तक्रीबन एक बज़रा है और अभी भी जो आग है उसको बुझाने का काम यहाँ पर लगातार जारी है अगनी शमान की जो गाड़ी है पुरी तरह से आग को बुझाने के लिए यहाँ पर जुटे हुएं यह पुरी तरह से बिल्डिंग जल चुकी है लेकिन इसके साथ-साथ पीड़ेवडी का एक और दफ़तर है ये दफ्तर भी आग की चपेट में जो है वो अब आ रहा है उपर की तरफ अगर तस्वीरें मेरे कैमरा परसन रोशन आपको दिखा पाएं उपर की तरफ तस्वीरें जो है वो इस समय चट पर लोग कुछ यहाँ पर नजर आ रहे हैं और यह अगनी शमन विभाग के करमचार जो है वो यहाँ पर लोगों को करना पड़ रहा है लेकिन इसके साथ साथ अफरा तफरी का महौल जो है वो चारों तरफ देखने के लिए मिल रहा है किस तरह से फायर टेंडर जो यहाँ पर आग बुझाने का काम जो है वो लगातार कर रहे हैं लेकिन आग इतनी ज्यादा जिस पर काबू पापाना भी बहुत मुश्किल जो है वो यहाँ पर नजर आ रहा है इस तरफ की तस्वीरें अगर आप देखें यहाँ पर जो है किस तरह से कनेक्शन जो है वो यहाँ पर दिये जा रहे हैं ताकि आग जो है वो यहाँ पर बुझाई जा सके पानी का प्रे यहां पर पहुंचे हुए हैं और आगजनी जो है वो इतनी ज्यादा फैल गई कि आब उस पर काबू पापा ना जो है वो बहुत मुश्किल सा यहां पर नजर आ रहा है तस्वीरें आप एक बार फिर से देखें राजदानी शिमला और यहां का यूएस कलब इला का और धूएं का गुबार चारो तरफ देखने के लिए मिल रहा है आप तस्वीरें देखें इस समय और जिस तरह से अगनी शमन के जो विभाग के जो करमचारी है वो लगातार आग बुझाने का काम जो है वो यहां पर कर रहे हैं आग इतनी ज्यादा फैल गी थी कि इस पर काबू पाना बेहत मुश्किल जो है वो नजर आ रहा है कनीमत यह है कि इसके साथ और भी कई ऐसी मकान है कई ऐसे मकान है जित पर यह आग का खत्रा जो है वो यहां पर बना हुआ ह और पुलिस के करमचारी जो है वो भी यहाँ पर मौझूद है तस्वीरें जो है वो सीधा शिमला से इस समय आप देखें हैं बताया दा रहा है कि काफी नुकसान जो है वो यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा अब थोड़ा साभी करने देखने के लिए बेहत मना जो है वो यहाँ पर इनकी तरफ से किया दा रहा है लेकिन जिस तरह से दुएं का गुबार चारो तरफ देखने के लिए मिल रहा है तस्वीरे बयान करती है कि राजदानी शिमला में इस तरह की आगजनी ये पहली घटना नहीं है बलकि इससे पहले भी कई बार इस तरह की घटनाएं जो है वो यहाँ पर हुई है अमुमन ये देखा गया है जब भी आगजनी की घटनाएं होती है संकरी सडकें, संकरी गलियां होने के कारण कही न कहीं जो फाय टेंडर है वो यहाँ पर समय से नहीं पहुच पाते जिसके कारण से ये आगजनी की घटनाएं जो है, वो हमेशा बढ़ जाती है जिससे जानों माल का नुकसान भी हमेशा देखने के लिए मिलता है क्यामरा परजन रोशन के साथ विकास शर्मा जनता टीवी शिमला शैरी विकास मंत्री और शिमला से विधायक सुरेश भारद्वाज जो है हमार साब बात करने के लिए मौजूद है अब इसकी तो इंक्वाइरी जब होगी तभी पता चरेगा क्या हुआ है अब तो क्योंकि आग भुझाले का काम हो रहा है और साथ में जो है वो पोलिस की उपया थी उसमें कुछ लोग जो है जवाऑन बैटे वे थे पर सारे उसे बच गए हैं को रेजेंच अ जैरätt दूसरी जो बीडिंग है उसको बचाव होता है लेकिन जो ओरीजनल बीडिंग पीड़र वीडि की है उसमें उनके ट्रांस्फॉर्मर से वो जल करके जो है राक होगी है क्योंकि यहां पर बहुत बड़ी बड़ी गाड़ीयां पहुंचाना भी जो हो मुश्कित में इसलिए चोटी गाड़ी में जो है कम प्रेशर होता है लेकिन सारी फायर प्रिगेट और पुलिस के जवान बाकी लोग यहां पर इसकाम में लगे वे हैं और जब बाद में बुच जाएगी तो उसके बाद असेस्मेंट होगी कि क्या नुक्सान हुआ है और कॉस ओफ फायर क्या है तो चाहिए रहे है कि देरी से यहां पर जो है फायर टेंडर पहुंचे हैं और 11 बजे आग लगी थी और 12 बजे के आस पास जो है फायर अब यह मालूम पड़ेगा कुछी मुझे बीज़े के बाद ही सूचना मिली है लेकिन फायर के टेंडर बड़ी काडिया नहीं आ तो यह थे सुरेश बारदवाज साफ तोर पर इनका कहना है कि आगजनी की घटना जो है वो यहाँ पर हुई है और ऐसे में जानो माल का नुकसान कम से कम हो इसको बनाने रखने के लिए भी तैयारी जो है वो यूद सतर पर यहाँ पर की जा रही है वहीं जिस तरहां से जनी की घटना पर काबू पाप पाना भी बेहन मुश्किल नजर आ रहा है कैमरा परसर रोशन के साथ विकास शर्मा जनदा टीवी शिम्ला